नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि cucet exam 2022, cucet exam 2022 के बारे में जानेंगे। ये सारा का सारा मैं आपको थ्री डी में बताऊंगा, ए टू जेड जितने भी आपके डाउट हैं सारा का सारा आज आपको क्लियर कर दूंगा, तो आप पूरे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सबसे पहले टुडे टॉपिक्स के बारे में हम लोग बात करते हैं कि आज हम लोग कौन-कौन से टॉपिक्स पे बात करेंगे। तो सबसे पहले सीयूसीटी के बारे में बात करेंगे कि सीयूसीटी क्या होता है, कैसे होता है। उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि इस बार सीयूसीटी के किस कॉलेज में आपको एडमिशन लेना चाहिए, किस कॉलेज में आपको फर्स्ट प्रायोरिटी देना चाहिए, कौन-कौन से कॉलेज इसके अंदर आएंगे। फिर थर्ड हम लोग बात करेंगे इम्पोर्टेंट कि सीयूसीटी एग्जाम पैटर्न आपका क्या है, क्या एग्जाम पैटर्न इस बार कैसे होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोगों को ये सीयूसीटी का फंडा ही नहीं मालूम है कि ये सीयूसीटी है क्या, ये कैसे होगा। तो यदि आप तैयारी करोगे तो आप असफल, हंड्रेड परसेंट असफल हो जाओगे। और चौथा जो हम लोग बात करेंगे वो करेंगे exam date and apply date के बारे में, आपका एग्जाम डेट कब होगा और अप्लाई कब से करोगे। तो सबसे पहले मेरे बारे में जान लीजिए, मैं Krishna Kant Singh, Krishna Kant Singh चार सालों से जो है P U, A U, B H U entrance की तैयारी करवा रहा हूं। तो यदि आप मेरे से कनेक्ट करना चाहते हैं तो फेसबुक पे Krishna Kant Singh और इंस्टाग्राम पे कृष्णाकांत 9076 आप कंसल्ट कर सकते हैं। अब इसके आगे हम आपको बताते हैं हमारी कोर्सेज के बारे में, हमारी कोर्सेज क्या है। थोड़ा सा एक नज़र कोर्सेज पे डाल देते हैं। हम आपको क्लास करवाएंगे, क्लास करवाएंगे तो आपको क्या होगा, डेली लाइव क्लासेस हम आपको देंगे। वो लाइव क्लासेस जो होंगी वो ऐप पे होंगी। इसके साथ हम चैप्टर्स वाइज वीडियोस देंगे आपको, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देंगे, 500 प्लस पीडीएफ देंगे, फी रिटर्न टेस्ट हो जाएगा आपका, जो फी होगा वो रिटर्न कर देंगे, टेस्ट देंगे। उसके बाद आप टॉपर्स से टॉक, टॉपर से हम आपको बात करवाएंगे। प्रीवियस सारा का सारा हम इतनी सुविधा मात्र फर्स्ट हंड्रेड लड़कों के लिए, फर्स्ट एक सौ लड़कों के लिए मात्र साढ़े तीन सौ रुपये में दे रहे हैं। इसके बाद ये फी सीधे फाइव हंड्रेड हो जाएगा, उसके बाद सेवन हंड्रेड तक भी जा सकता है। तो ये फर्स्ट वन हंड्रेड स्टूडेंट के लिए तीन सौ, साढ़े तीन सौ रुपया मात्र रखा गया है। इतना फैसिलिटी के साथ पूरे यूट्यूब पे आपको कोई नहीं देगा। इसके साथ व्हाट्सएप पे हम आप मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं। ये दोनों हमारा व्हाट्सएप नंबर है। पेमेंट करने के बाद या पेमेंट करने से पहले आपकी कोई इंक्वायरी हो तो आप हमारे व्हाट्सएप पे यहाँ पे कर सकते हैं। इसके साथ फ़ोन पे नंबर, आपको जो पेमेंट करना है हमारा फ़ोन पे नंबर, गूगल पे नंबर, इन दोनों पे आपको पेमेंट करना है साढ़े तीन सौ रुपया। उसके बाद आप स्क्रीनशॉट व्हाट्सएप पे हमारे भेज सकते हैं। इतना हमारी इतनी अच्छी हम आपको कोर्स दे रहे हैं। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले शुरू करते हैं कि what is CUCET, CUCET kya hai।
तो सीयूसीटी का मतलब मेरा दोस्त होता है central university common entrance test. Common मतलब कि जितने भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हमारी है उसका एक कॉमन, कॉमन entrance exam होगा। पहले क्या होता था कि अपना BHU जो होता था वो अलग लेता था, BHU अलग लेता था, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी जो था वो अपना अलग एग्जाम लेता था। इसके साथ और भी जो यूनिवर्सिटीज है वो अलग अलग, जैसे जामिया हो गई, दिल्ली यूनिवर्सिटी, वो अलग अलग यूनिवर्सिटी ले, लेता था। बस इस बार क्या किया गया कि कॉमन लिया गया, सबका कॉमन होगा। तो यही तो फंडा है कि किसी में क्या कोर्स है, तो हम आपको आगे बताएंगे कि क्या कैसे होगा। यही देख रहे हैं कि central universities common entrance test इसके अंतर्गत आते हैं सारे के सारे हमारे। नेक्स्ट है एग्जाम कौन कंडक्ट करवाएगा। सीयूईटी तो है, बट हमारा एग्जाम कंडक्टिंग एजेंसी कौन करवाता है, तो ये आप लोग जानते होंगे। ये हमारा क्या करवाता है, एनटीए, नेशनल टेस्ट एजेंसी जो है वो हमारी एग्जाम को कंडक्ट करवाती है। National test agency, national testing agency जो है वो हमारे एग्जाम जैसे कि जेई मेन हो जाता है आपका, जेई मेन हो जाता है, जेईई मेन का हो जाता है, फिर आपका नीट का हो जाता है, नीट का भी, ये सारे सारे। और इनको गाइड कौन करता है, इनको गाइड करता है जो हमारी जो जितने भी यूनिवर्सिटीज है, यूजीसी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन इनको बोलता है कि आप एग्जाम लीजिए, आपका ये पैटर्न होगा, ऐसे होगा, वैसे होगा। इनका का एनटीए का काम क्या है, एग्जाम को ले लेना, रिजल्ट को यूनिवर्सिटी में भेज देना। अब यूजीसी डिसाइड करती है कि हाँ इस बार का एडमिशन प्रोसेस कैसे कैसे लिया जाएगा। ये यूजीसी है। हमारे यूनिवर्सिटी में कुछ भी होता है तो वो हमारे यूजीसी पे होता है। नैक की टीम आती है तो यूजीसी आती है, तो यूजीसी का सारा का सारा काम होता है। तो एग्जाम जो लेगी एनटीए लेगी। एनटीए एग्जाम कैसे लेगी, जो आगे नेक्स्ट बात करते हैं सीयूसीटी के बारे में बात करते हैं कि क्या क्या होगा। तो सीयूसीटी में यदि आप कॉलेजेज कौन कौन से आएंगे, तो सबसे पहले कॉलेजेस जो आएंगे वो आपको लेना है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में, फर्स्ट प्रायोरिटी देना चाहिए, बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी है बनारस, ये आपके बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में आपको एडमिशन लेना चाहिए। सेकेंड हमारा है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, ये दिल्ली में है, ये उत्तर प्रदेश में है। थर्ड हमारा है J N U Jawaharlal Nehru university, ये भी बहुत अच्छा, यहाँ भी आप पढ़ सकते हैं। और फोर्थ हमारा है AU university of Allahabad university, और नेक्स्ट हमारा है दिल्ली यूनिवर्सिटी। मैं यदि इसमें प्रेफरेंस की बात करूँ, यदि आप मेरी मानो पूछोगे तो मैं वन पे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी दूंगा, दो पे दिल्ली यूनिवर्सिटी दूंगा, तीन पे जेएनयू दूंगा, चार पर यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद दूंगा और पांच पर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी दूंगा। इतना में यदि आपका होता है इन सभी में तो आप बहुत अच्छे पोजीशन पे जा सकते हो, बहुत अच्छा आप लाइफ में कुछ कर सकते हो, अच्छे मुकाम पे जा सकते हो। नेक्स्ट हमारा है, देखिए नेक्स्ट हम आपको बताते हैं सीयूसीटी एग्जाम के बारे में क्या अपडेट है वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले ऑनलाइन जो अप्लाई आपका होगा वो फर्स्ट वीक ऑफ मार्च से शुरू हो जाएगा। फर्स्ट ऑफ वीक मार्च से आपका ये आ जाएगा नोटिफिकेशन कि कैसे कैसे एग्जाम होगा, आपको क्या क्या करना है। और नेक्स्ट है कि एग्जाम का डेट क्या होने जा रहा है सर, तो एग्जाम आपका जून से जुलाई 2022 में आपका एग्जाम हो जाएगा। एग्जाम जो डेट आपका होगा वो जून से जुलाई 2022 में आपका हो जाएगा। नेक्स्ट, एग्जाम का पैटर्न ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एग्जाम का क्या पैटर्न होता है, क्योंकि लड़के यहीं पे प्रॉब्लम में फंसते हैं। तो एग्जाम का पैटर्न हमारा दो सेक्शन में होता है, सेक्शन वन सेक्शन ए और दूसरा सेक्शन होता है जो हमारा वो होता है सेक्शन हमारा बी। सेक्शन ए और सेक्शन बी दो सेक्शन में होगा। अब यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि ये सेक्शन ए जो है सेक्शन बी, ये दो दिन एग्जाम नहीं होगा, ये एक ही पेपर में आपका एक रहेगा सेक्शन ए, फिर उसके बाद रहेगा सेक्शन बी। अब आगे समझिए कि सेक्शन ए और सेक्शन बी में आपका क्या मेजर डिफरेंसेस है, सेक्शन ए और सेक्शन बी आपका क्या है। तो देखिए सेक्शन ए अब ए में सबसे पहले क्या आएगा, सेक्शन ए में जो क्वेश्चंस रहेंगे वो आपका कोई भी क्वेश्चंस हो, कोई भी क्वेश्चंस हो, सेक्शन ए में आपके बेसिक रीजनिंग रहेंगे, वह बीए हो, बीएससी हो या बीकॉम हो, तीनों में से कोई भी हो। इसके बाद बेसिक आपका मैथ रहेगा, फिर क्या रहेगा इंग्लिश ग्रामर के क्वेश्चंस, हिंदी ग्रामर के क्वेश्चंस, इन दोनों में से कोई एक आपसे पूछा जाएगा। इसके बाद आपके जीके के सवाल आपके पूछे जाएंगे, फिर आपके करेंट अफेयर्स के सवाल सेक्शन ए में। ये ऐसा देखा जा रहा है बहुत जगह पे, इस पे अभी कंफर्म नहीं है कि इसमें 25 या आपके 50 क्वेश्चंस रहेंगे, 25 क्वेश्चंस या 50 क्वेश्चंस सेक्शन ए से रहेंगे। सेक्शन बी की बात करें तो डोमेन स्पेसिफिक, इसका मतलब क्या होता है बहुत लोग नहीं समझ पाते हैं, वो मैं आपको समझाता हूँ। इसका मतलब आपका होता है कि जो सब्जेक्ट आप लेना चाहते हैं, तो यदि आप ये तीन सब्जेक्ट लेना चाहते हैं, मैं तीन भाग में भी डिवाइड करता हूँ, तीन सब्जेक्ट यदि आप लेना चाहते हैं, number one B A, B S C, B com, यदि तीनों में से कोई लेना चाहते हैं तो बीए में यदि आप एडमिशन बीए के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके जो सवाल पूछे जाएंगे वो आपके हिस्ट्री से सवाल पूछे जाएंगे, ज्योग्राफी से, पॉलिटी से, इकोनॉमिक्स से। यदि आप बीएससी लेना चाहते हैं तो आपके जो सवाल पूछे जाएंगे आपके मैथ से पूछे जाएंगे, फिजिक्स, केमिस्ट्री।
मैथ वाले मैथ बनाएंगे, बायोलॉजी वाले बायोलॉजी बनाएंगे। ऐसा नहीं है कि बायोलॉजी वाले मैथ बनाएंगे, इन दोनों में कंपलसरी कोई एक है, या तो आप मैथ बनाओ या तो आप बायोलॉजी बनाओ। बाकी केमिस्ट्री और फिजिक्स जो है आपका कंपलसरी है। ये आपके जो हो गए वो डोमेन स्पेसिफिक हो गए, बाकी जो सेक्शन ए में आपका रीजनिंग मैथ है वो सारे लोगों का होगा। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग बीकॉम की। तो बीकॉम में आपके जो क्वेश्चंस आते हैं वो आपके जैसे हो गए, आपके अकाउंट्स से आपके सवाल पूछेंगे, आपके अकाउंट्स से सवाल पूछेंगे, आपके इकोनॉमिक्स, आपके बिजनेस, जो आप बीकॉम में इलेवेंथ ट्वेल्थ में पढ़े हो वो आपके सवाल पूछे जाएंगे। ये रहा एग्जाम का पैटर्न। नेक्स्ट में हम आपको इसका सिलेबस बताएंगे कि इसका सिलेबस क्या है, B A C U C T का सिलेबस क्या है, ऐसे ही थ्री डी में आपको बताएंगे। इसलिए चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, हमारे वीडियो को लाइक कर दें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय बिहार।